आप सभी का स्वागत करते हैं अपने यूटूब चेनल टीच सुरज दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं वीवो वाइट 200E5G फोन में एजी टेच सेटिंग कैसे आन करें जी हाँ दोस्तों अगर आप भी वीवो वाइट 200E5G फोन का यूज करते हो तो ये व आपको सबसे पहले करना क्या होगा आपको सबसे पहले अपने फोन की शेटिंग को आन करना होगा गाइच आप अपने फोन की शेटिंग को आन करना उसके बाद आप थोड़ा इसको लप करोगे तो देखिए आपको यहां पर मिल जाएगा दूसरा आपसन इजी टेच का आ आप यहां से देखिए आपको यहां पर प्रकार का है आप किसी भी प्रकार के लोगों को यहां पर रखना चाहते हो तो आप यहां से चेंज कर सकते हो आप यहां से अगर अपलाई कर दे रहे हो तो आपको देखिए यहां पर लोगों कुछ इस प्रकार का हो जाएगा तो चल हम यहां से एड कर दे रहे हैं हम आपको दिखा दे रहे हैं यहां पर नीचे देख सकते हो हमारा जो की एक ही अप्लिकेशन यहां पर एड है तो आप इस पर क्लिक करके आप यहां से नव अप्लिकेशन एड कर सकते हो तो चलिए गाइज आपको हम दिखा दे रहे हैं यहां प तो आप देख सकते हो, easy test में आप click करोगे, आपको जो भी यहां से मिल जाएगे, और उसके बाद आप यहां से school करके, आपने जो भी add किया है आप यहां से देख सकते हो, तो चलिए हम आते हैं बैंक, उसके बाद आपको देखे यहाँ पर मिल रहा है दूसरा अप् sortie type का आप क्लिक करना उसके बाद आपको देखे यहाँ पर कुछ इस प्रकार कर दोग्यों है西ुज तो guys आप dual type वाले option पर यहां पर कुछ भी क्लिक करके आप वहां से earn कर सकते हो आपको dual type में करना क्या होगा आप इस पर दो बाट type कर दोगे तो आपके जो हो देखिए यहां पर volume प्लस और माइनस होगी आप इस पर क्लिक करके आपको देख सकते हो आप प्लस हो जाएगी तो चलिए हम आते बाट उसके बाट आपको देखिए यहां पर मिल रहा है press and hold का option आपको यहां पर press and hold वाले option पर आप देख सकते हो यहां पर calculator का option click है तो चलिए हम आते बैक आपको करना क्या होगा आपको जो है इसी logo पर click करके आपको hold कर देना है आप जब hold कर रोगे तो guys आप देख सकते हो आपका यहां पर calculator open हो जाएगा तो हम आते बैक उसके बाद आपको देखें यहां पर मिल रहा है hold and slide always guys आप hold and slide down का option करोगे तो आप देखें यहां पर click है आपको back आ जाना तो आप hold and shout down पे आपको देखें यहां पर click है आप back आ जाओगे आप इस पर click करके आप अगर ऐसे slide कर दे रहे हो नीचे तो आप back आ जाओगे उसके बाद आपका last option है hold and slide up आप देख सकते हो आप इसके hold करके आप उपर की तरफ कर दोगे तो जो है आपका phone silent mode पर हो जाएगा आप देख सकते हो हमारा यहाँ पर silent mode पर है अभी हम इसी टैप करके आपको यहाँ पर कर देंगे तो guys यह जो हो हमारा silent mode आफ हो जाएगा तो आप देख सकते हो हमारा silent mode आफ हो गया और हम इसे अगर tap करके ऊपर कर दे रहे हैं तो हमारा silent mode on हो जाएगा तो guys आपको कुछ इस प्रकार की easy test में शेटिंग मिल जाएगी अगर आप भी Vivo Y200E 5G phone में easy test setting on करना चाहते हो तो आप इस प्रकार कर सकते हो I hope guys आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो like और channel को subscribe जरूर करें मिलते हैं फिर किसी दिन next topic, next video तब तक के लिए bye